28 नमंबर की बेट, कॉन को लाई बेट, हाम सर, क्या क्लास दिवाल हमारी, हाम सर, अच्छा बोट पे कोई सी एसी शुडी जो बाकी है, दोससे सीप्यू बें निकला, क्या सार, इमें सी भी निकला, पावर बें निकला, तो जेसा 26 तारिक को आप आय थे और आपके कॉणसलिं चिति कि सर यहां पर ऐसा कोई सा बंदा नहीं बाकी होगा, जो IC निकाल के CPU एक बार, दो बार या तीन बार निकाल के लगाएगा नहीं, तो कौन बाकी है यहां पर, कोई भी बाकी नहीं है, तो मतलब मैं जो फीस लेके आया था वो वापिस ले जाओ, ले जाओ, वापिस ले तो यह बताइए आज इमानदारी से दिल भर के दिन भर तक CPU किसने किसने लगा आए आपके पास अगर मैं बात करूं अगर नार्मल CPU की बात करूं मैं तो कोई साभी आगर नार्मल CPU आता तो आप लगा सकते को नहीं लगा सकते हैं चलिए ठीक है तो मैं सबसे पहले पूज़ा चाहूंगा नभीन तो क्या लेवल की ट्रिक मिलिये आपको आज बहुत अच्छा सर रहा कला सच का आज इमान दरी से बताओ CPU कितनी बार लगा दाए आपने किती बार लगा आपने किती बार लगा आपने किती बार लगा आपने किती बार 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 आपने किती आपने? दोवार सर. ललेट? दोवार सर. इधर बाप पही? दोवार सर. मज़ाया? यह सर. तो क्या बोलेजिए देव सर उनके टीम के लिए? खेंगी सर. अब दो बात करना चाहूंगा तो केसा मजमार आज आपका प्रोड़ी का आपको केसा लगा करके अच्छा लगा किमी लगड़ा आप से पूछना चाहूंगा आज पोजी का सीपयों के साथ मैं यह इंसरी अवलिंक करके वबस्ट अड़ फोन से चालो किया फिल डैट किया फि में फ्रेसर हूँ जो सब ने जो ट्रीक दिया वो उसको अपले करने से जाले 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 दो मिन में सीपू रिवलिंग होते है चलिए ठीक है मेरे सानत गुजराश से शंकर है शंकर बताई पर आज मैंने सीपू आइसे निकल के रिवल किया चालो प्वान था पहले डेट किय पिर उसके बाद चालो किया सीपू लगा के और एम्मसी भी चेंड किया और यह जो यहां का ट्रीक है सहर लोग जो समझाते है उस तरीके से फॉलो करता है तो हंड्रेट परसें डस मिनिट का काम है सीपू लगाना अच्छा यह बताईए लोगो मैं एक आप सब का रिवीव तो इदर में आप से पूछना चाओंगो आशिस फोला घया यह मिन्टू फोला आगिया इसार पहली बात तो सर चालो बोड़ निकाल के दो तिन बाल लगा सर एकदम पूरा एक बार मिला ज़िए मतलब लगाले दे असर बड़ी बात सब्से बड़ी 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 जो भी स्टूरंट है कई भी सिखने के लिए जाते तो मश्टर जो सिका दे वो थोड़ा सा भी मतलब गुस्टे वाला होता है लेकिन शर जितनी बार जाते है पूछते है ऐसा कुछ पॉबलम नहीं है अगर कोई भी सिखना चाते हैं तो यहां से मतलब एस या तेलिए पॉबलना चाहेंगे नेपाल से काफी कुछ सिखने को मिला काफी कुछ सिखने को मिला अच्छा लगा खुछ हो झाख़ा हो चलिए ठीक अ अल्दवेश इस पारते ही आप